दोस्तों, अगर आप भी महेंद्र सिंह धोनी को एक बेहतरीन खिलाड़ी मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, आपको बता दें कि टी क्रिकेट का फेस्टिवल शुरू हो चुका है और सभी टीमें मेन टूर्नामेंट के शुरू होने से पहले अपनी तैयारियों को आखिरी अंजाम देने में लगी हुई है। इसी कड़ी में टीम इंडिया ने भी अपने दोनों अभ्यास मैच खेल लिए हैं और इसी साल के सबसे बड़े मुकाबले के लिए पूरी तरह से तैयार दिख रही है। पर इसमें टीम इंडिया के मेंटोर महेंद्र सिंह धोनी का सबसे बड़ा रोल रहा है। दोस्तों धोनी ने मैच के दौरान ऐसा क्या किया जिससे प्रेरित होकर भारतीय टीम ने दोनों ही अभ्यास मुकाबलों में अपने शानदार प्रदर्शन से मैदान में झंडे गाड़ दिए। हम आपको बताएँगे, लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि क्या भारतीय टीम के नए मेंटोर धोनी पहले ही असाइनमेंट में टीम इंडिया को वर्ल्ड कप जिताने में कामयाब हो पाएँगे या फिर नहीं? नीचे हमें कॉमेंट सेक्शन में जवाब ज़रूर दीजिएगा। दोस्तों, आपको बता दें कि तीस अक्टूबर को टीम इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ दूसरा अभ्यास मैच खेला, जहाँ इंग्लैंड के खिलाफ भारतीय बल्लेबाजों ने धमाल मचाया था। वहीं इस मुकाबले में भारी गेंदबाजी की थी। टीम इंडिया के गेंदबाजों ने इस मुकाबले में कमाल कर दिया था। भारतीय गेंदबाजी के सामने ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज पूरी तरह से संघर्ष करती हुई दिखी थी। टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने उतरी कंगारू टीम को पावर प्ले के दौरान शुरुआती झटके लग गए थे। दोस्तों, इस मैच में विराट कोहली की जगह रोहित शर्मा कप्तानी करते हुए नज़र आए। उन्होंने शानदार कप्तानी की। उन्होंने शुरुआती छह ओवर में स्पिन गेंदबाजों के साथ आक्रमण किया और इसी कड़ी में भारतीय टीम ने ऑस्ट्रेलिया के तीन बल्लेबाजों को पवेलियन भेज दिया था। दो विकेट अश्विन और उसके पहले ही ओवर में एक विकेट लेकर RavindraJadeja ने ऑस्ट्रेलियाई पारी की कमर तोड़कर रख दी थी। हालाँकि उसके बाद मैक्सवेल ने ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी की, लेकिन उन्होंने आउट होने से पहले अनुभवी स्मिथ के साथ इकसठ रनों की साझेदारी कर डाली और ऑस्ट्रेलियाई पारी को सम्मानजनक स्कोर तक ले जाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। यहाँ से कंगारू बल्लेबाजों ने स्मिथ के साथ शानदार अर्धशतक जड़ा और स्टोनिस की तूफानी पारी की बदौलत एक सौ बावन रन का स्कोर खड़ा करने में कामयाब रहे। भारतीय बल्लेबाजों ने एक बार फिर से शानदार अंदाज में जवाब दिया और एक सौ तिरपन रनों के लक्ष्य को भी बौना साबित कर दिया। टीम इंडिया के लिए के राहुल और रोहित शर्मा ने विस्फोटक पारी खेलते हुए भारतीय टीम को आक्रामक शुरुआत दिलाई। अपने पिछले फॉर्म को जारी रखते हुए राहुल ने इस मैच में भी शानदार प्रदर्शन किया और ताबड़तोड़ उनतालीस रन बना डाले। वहीं रोहित शर्मा ने इस मैच में कप्तानी पारी खेलते हुए साठ रनों की शानदार पारी खेली और रिटायर्ड हर्ट हुए। वहीं बाकी का काम बल्लेबाजी करने आए SuryakumarYadav और HardikPandya ने पूरा किया। इन दोनों बल्लेबाजों ने दो ओवर शेष रहते ही भारतीय टीम को इस टी मुकाबले में जीत दिला दी। दोस्तों, आपको बता दें कि इस दौरान भारतीय टीम के मेंटोर महेंद्र सिंह धोनी काफ़ी एक्टिव दिखाई दे रहे थे। माही पहले भारतीय गेंदबाजी के दौरान विकेटकीपर RishabhPant को विकेट कीपिंग टिप्स देते हुए दिखाई दिए। वहीं मैच से पहले उन्होंने हार्दिक पांड्या से भी लंबी बातचीत की थी। धोनी ने पांड्या को भी वो गुरु मंत्र दिया था जिसकी बदौलत पांड्या ने भी धोनी की तरह आखिरी गेंद पर छक्का लगाकर मैच को स्टाइल से फिनिश करने में कामयाबी हासिल की। दोस्तों, जिस हिसाब से भारतीय टीम ने अब तक दोनों अभ्यास मैच में शानदार प्रदर्शन किया, उसे देखकर तो यही लगता है कि महेंद्र सिंह धोनी का गुरु मंत्र टीम इंडिया के लिए प्रेरणादायक साबित हुआ था। आपको बता दें कि अब यह कहा जा सकता है कि 24 अक्टूबर को होने वाले पाकिस्तान के खिलाफ बड़े मुकाबले से पहले टीम इंडिया पूरी तरह से तैयार दिख रही है। दोस्तों, आपको बता दें कि इस बड़े मुकाबले से पहले टीम इंडिया के नए मेंटोर और पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी का बड़ा रोल रहने वाला है और वहीं इससे बखूबी वो समझ रहे हैं, इसीलिए उन्होंने अभ्यास मैच में ही टीम को मार्गदर्शन देना शुरू कर दिया है। दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ दूसरे अभ्यास मैच में महेंद्र सिंह धोनी अपने काम को लेकर काफ़ी सीरियस दिख रहे हैं और वो टी वर्ल्ड कप से पहले भारतीय टीम के लिए अच्छे संकेत हैं। ऐसे में दोस्तों, आपको क्या लगता है कि क्या भारतीय टीम 2007 का इतिहास दोहरा पाएगी चौदह साल बाद या फिर नहीं? आपको क्या लगता है? इस बात का जवाब हमें नीचे comment सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा और ऐसी ही खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। धन्यवाद।